Hello friends, welcome to my channel enjoy gardening. आज मैं आपके सामने बहुत ही खूबसूरत फूल लेके आई हूँ। गुलाब से मिलते जुलते ये फूल बहुत ही सुंदर सुंदर रंगों में मिलते हैं, थोड़े रेयर मिलते हैं। 45 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर होने के बाद भी ये अपनी खूबसूरती बिखेरते रहते हैं। इनको उगाना बहुत ही आसान है, ना इसमें कोई फंगस लगता है, ना इसमें कोई पेस्ट लगते हैं। तो चलिए मैं आपको इसके बारे में सब कुछ बताऊंगी, वीडियो को बिल्कुल छोड़ के मत जाइएगा क्योंकि बहुत ही अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन इसके बारे में आपको देने वाली हूँ। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेके आती रहती हूँ, तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, इन फूलों का नाम है लिजियांथस या यूस्टोमा भी इनको बुलाया जाता है और गुलाब से बहुत ज़्यादा मिलते जुलते होते हैं। ये बस फ़र्क इतना होता है कि गुलाब के फूलों में खुशबू होती है और इसमें खुशबू नहीं होती। बहुत ही खूबसूरत रेयर कलर के इसके flowers मिलते हैं जो जनरली फूलों में नहीं मिलते हैं, ऐसे फूल इसमें मिलते हैं। बहुत ही सुंदर लगता है, इसको bouquet वगैरह में काम में लिया जाता है, cut flowers के रूप में इसको काम में लिया जाता है। यानी आप इन्हें कट करके और पानी में लगा के रख दीजिए, काफ़ी दिनों तक ये फ्रेश बने रहते हैं। एक बार आपने इनको लगा लिया ना तो गुलाब के फूलों को भूल जाएंगे बिल्कुल, क्योंकि उसमें अक्सर परेशानियां आती रहती हैं, इसमें परेशानियां बहुत कम आती हैं। ये देखिए, ये मैंने जो लगा रखा है ये लाइट पिंक कलर है और दूसरा जो है लेवेंडर शेड है। दोनों ही मैंने एक साथ एक ही गमले में लगाए थे। इसे लगाने के लिए 8 से 12 इंच का गमला सफिशिएंट रहता है। नर्सरी में ये 80 से 100 रुपये में एक पौधा मिल जाता है। वैसे इसे आप नर्सरी से ला करके ही घर में लगाएं, क्योंकि इसको बीजों से लगाना थोड़ा मुश्किल होता है, बहुत लंबा पीरियड होता है जब ये इसकी सैपलिंग्स निकलती है। अगर ये आपको नर्सरी में मिले तो ज़रूर ला करके लगाइए, क्योंकि ये परमानेंट रहता है प्लांट, इतने भर भर के फूल देता है जितने गुलाब में भी नहीं आएंगे। कलर देखिए आप, कितने सुंदर कलर है इसके अंदर। वाइट कलर शेडेड होते हैं flowers इसके, पीच कलर के flowers होते हैं, ऑरेंज कलर के, ऐसे ऐसे कलर के फूल मिलते हैं जो आपने कभी फूलों में देखे ही नहीं होंगे कलर। लंबी सी स्टिक में ये फूल ऊपर की तरफ आते हैं, जैसे cut flowers होते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। एक तरीके से देखा जाए तो ये बना बनाया bouquet तैयार हो जाता है, ऐसे ग्रो करता है जैसे कि बना बनाया bouquet है। दिख रहा है ना आपको देख करके कि कैसा ये bouquet का शेप लेता है प्लांट। ये देखिए, मैं ऐसा इकट्ठे कर रही हूँ तो ये एक प्लांट है और बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे कि ये bouquet है। इसको अगर आप बीजों से लगाना चाहते हैं तो इसे अक्टूबर के एंड से लेके नवंबर तक आप इसको लगा सकते हैं, लेकिन ये मई से स्टार्ट करता है फ्लावरिंग। देखिए हो गया ना बहुत ज़्यादा लंबा टाइम, यानी बीज लगाने से लेकर के इसको फूल आने में लगभग 4-5 महीने लग जाते हैं। उसके बाद ये नवंबर तक फ्लावरिंग करता रहता है और फिर सर्दी आ जाती है तो थोड़े दिनों के लिए फूल देना बंद कर देता है। लेकिन आप इसको फेंकिए मत इस प्लांट को बिल्कुल भी, क्योंकि ये अगले साल वापस उसी में से ही फिर से ग्रो होना शुरू हो जाता है। ये देखिए इसकी बर्ड्स हैं, कितनी अच्छी से बर्ड्स आ रही हैं अभी भी इसमें ढेर सारी, बहुत सारे फूल आ रहे हैं। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं सनलाइट की। ये गर्मियों में फूल देने वाला पौधा है। 45 डिग्री सेंटीग्रेड में भी बाहर इसे धूप में रखेंगे आप 4-5 घंटे तो फ्लावरिंग करता रहेगा। जैसा कि आपको मैं अक्सर बताती रहती हूँ कि फूलों वाले पौधों को सनलाइट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, तो इसलिए धूप इसे अच्छे से दीजिए, बाहर रखिए। ज़्यादा से ज़्यादा अगर इसमें फूल पाने हैं आपको तो थोड़ी बहुत पिंचिंग भी इसमें करनी पड़ेगी ताकि नीचे से बर्ड्स आती रहें। जैसे कि ये फूल जो है स्पेंट होने वाला है, ये ड्राई होने वाला है, तो जब ये पूरी तरह से ड्राई हो जाए तब इसे आप कट कर दीजिए ताकि नीचे से और नई बर्ड्स बनेंगी और नीचे से ब्रांचेस निकलेंगी। मतलब आप सोचिए कि इतनी तेज़ गर्मी होती है, जब 45 से 50 टेम्परेचर चला जाता है तब बहुत ही कम फूल खिलते हैं घर में, balcony में, garden में। ऐसे में आप इस प्लांट को लगाएंगे तो कितना सुंदर लगेगा आपका garden. तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं पानी की, क्योंकि ये 45 डिग्री सेंटीग्रेड पर भी ये चलता है प्लांट, यानी इतनी तेज़ धूप में इसे हम बाहर रखेंगे तो नेचुरली बहुत जल्दी मिट्टी इसकी ड्राई होगी। तो आपको इसको दोनों टाइम पानी देना है। मिट्टी में ओवर वाटरिंग ना हो, यानी कि जब मिट्टी ड्राई सी लगने लगे तब आप पानी दे दीजिए, यानी मिट्टी हमेशा मॉइस्ट और ठंडी सी बनी रहनी चाहिए ताकि ये प्लांट सूखे नहीं बिल्कुल भी। देखिए मैं आपको एक बार अच्छे से बता देती हूँ, ज़्यादातर लोगों को समझ में नहीं आता कि पानी कब देना चाहिए। देखिए मिट्टी में अभी काफ़ी मॉइस्चर है और मैं इसको अच्छे से बांध दूंगी तो इसका लड्डू सा भी बन जाएगा और कीचड़ जैसा भी नहीं है। तो मिट्टी हमेशा ऐसी ठंडी रहनी चाहिए, क्योंकि ये फूलों वाला पौधा है तो मिट्टी बिल्कुल ड्राई नहीं करनी है हमको। मिट्टी ड्राई हो जाएगी तो प्लांट मरने में देर नहीं लगाएगा। मिट्टी में हमेशा ठंडक बनी रहनी चाहिए, तो दोनों टाइम पानी दें, देख करके दें। जब आप नर्सरी से इसकी पौध लाएंगे तो आपको फरवरी में मिल जाएगी तैयार की हुई पौध, तो आप ला करके घर में लगा सकते हैं। मिट्टी तैयार करने के लिए एक हिस्सा गार्डन सॉइल ले लीजिए, एक हिस्सा रिवर सैंड यानी बजरी ले लीजिए और एक हिस्सा इसमें गोबर की खाद या जो भी आपके पास हो Vermi compost हो वो भी मिला सकते हैं। साथ ही इसमें दो चम्मच मिला लीजिए नीम की खली, जो बहुत अच्छी खाद भी होती है और पेस्टिसाइड का भी काम करती है। और थोड़ा सा कैल्शियम फास्फोरस के लिए बोन मील एक चम्मच डाल दीजिए, इससे प्लांट को मजबूती मिलती है, क्योंकि ये लंबाई में प्लांट बढ़ता है तो इसको थोड़ी सी मजबूती चाहिए होती है, इसलिए कैल्शियम बहुत ज़रूरी है। चौक का पाउडर या रॉक फॉस्फेट भी डाल सकते हैं अगर आप बोन मील नहीं यूज़ करना चाहते हैं। इसके फूल बहुत ही खूबसूरत होते हैं और लंबी सी ब्रांच के ऊपर उगते हैं, इसीलिए एक ज़रूरी टिप आपको दे रही हूँ, जब आप इसमें पानी दें तो कभी भी फूलों के ऊपर से पानी की बौछार ना करें, पानी का छिड़काव ना करें, वरना क्या होगा कि एक ही ब्रांच पर ढेर सारे फूल खिलते हैं और पानी डालने से इन ब्रांचेज में पानी भर जाता है, फूलों में भर जाता है, तो वज़न ज़्यादा हो जाता है। उससे क्या होगा कि ये प्लांट आपका बीच में से टूट जाएगा, ये ब्रांचेज नीचे की तरफ झुक जाएंगी और आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। इसीलिए जब भी इसमें पानी दीजिए मिट्टी में ही दीजिए, ऊपर से बिल्कुल मत डालिए, पूरा पौधा आपका बर्बाद हो जाएगा। नवंबर तक इतनी खूबसूरती बिखेरता रहेगा आपके garden में ये प्लांट। कितने खूबसूरत हैं, मेरा तो मतलब देखते ही नर्सरी में एकदम से मैंने पूछा कि ये कौन सा प्लांट है, फिर मैंने हाथों हाथ फ़ोटो खींच के गूगल किया और मुझे इसका नाम पता चला Lisianthus। मतलब मैंने कभी नर्सरी में इस प्लांट को नहीं देखा। चलिए अब बात करते हैं प्रोपेगेशन की। वैसे तो ये बीजों से लगता है, थोड़ा मुश्किल से लगता है, इसे कटिंग से लगाया जा सकता है क्योंकि इसकी ब्रांचेस थोड़ी मोटी होती हैं, तो कट करके अभी बारिश के सीज़न में आप इसकी कटिंग लगा के और इसको उगा सकते हैं। इसके अलावा बीजों से आपको लगाना है तो फिर आप लगा ही सकते हैं अक्टूबर में, लेकिन बहुत ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ेगा, मई में जाके इसमें फूल खिलना शुरू होते हैं। अब बात कर लेते हैं पेस्ट वगैरह की। तो जैसा मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया, इसमें पेस्ट वगैरह नहीं लगते हैं, इसमें कोई फंगस वगैरह का अटैक नहीं दिखता है। मैंने नर्सरी वालों से पूछा था। इसके अलावा इसमें कोई कीड़े वगैरह भी नहीं लगते हैं। तो सोचिए आप कितना हार्डी प्लांट है और इतना खूबसूरत भी है। अब बात कर लेते हैं fertilizer की। जब ये फ्लावरिंग स्टार्ट करने वाला होता है, मार्च से इसमें कलियाँ बनना शुरू हो जाती हैं, तब उस समय हर पंद्रह दिन में चार पाँच दाने DAP के आप इसमें डाल दीजिए, जड़ों से थोड़ा दूर दूर। और फिर महीने में एक बार आप एक चम्मच इसमें डाल दीजिए बोन मील, तो उससे धीरे धीरे न्यूट्रिशन मिलता रहता है, कंप्लीट न्यूट्रिशन मिलता रहता है। या रॉक फॉस्फेट जैसा मैंने बताया आपको, इससे इसमें कलियां बनती रहेंगी और अक्टूबर तक ये फूल देता रहेगा। तो है ना, देखिए कमाल का प्लांट है जो बहुत ही कम मिलता है नर्सरी में। तो अगर आपको अभी भी मिलता है नर्सरी में तो लेके आइए और ये हमेशा आपके घर में फ्लावरिंग करता रहेगा। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये मेरा वीडियो? अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, दूसरों तक ये जानकारी ज़रूर शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye.